कि नमस्का दोस्तों हलो गुड इवनिंग कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी बहुत अच्छे से होंगे दोस्तों आज का यह वीडियो विशेश कर संजा जी जो एक व्यूवर है उन्होंने एक कुश्चन पूछा था जो कि कच्छा साथ की गड़ेत में शा पूरा प्रयास करूंगा और आप लोगों को संतुष्ट करने का प्रयास भी करूंगा तो चलते हैं दोस्तों फटाफट कुश्चन को देखते हैं क्या था उनका कुश्चन तो दोस्तों कुश्चन को इस प्रकार से है कि नश्रीन घर से 3 किलोमेटर 5 गंटा की चाल से विद्याले जाती है और 4 किलोमेटर 5 गंटा की चाल से वापस आती है क्या लगाटे हैं यति उसे आने में कुल 21 मिनट लगे तो उसके घर निब द्ल êtesन कितनी दूर है यह कुश्चन नंबर चार और यही जो संजीव जी थे उन्होंने पूछा था तो लगाते हैं फटा फट सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो भी चीज हमसे पूछी जाती है उसी को हम एक्स माल लेते हैं इसमें हम तुरंब गया एक्समान लेगे माना की नसरीन के घर से याकिओना की दूरी लगा 21 मिनट तो आने में लगा समय, प्लस जाने में लगा समय, कितना हो जाएगा 21 मिनट के यहां फर एक बात और ध्यान देना कि जाने में जो चाल दी गये थी वो 3 किलोमीटर प्रति घंटा में दी गये थी यहां पे दूर्लि उसने किस में दे दी मिनट में द ci हम को इंगे कि जब मिनट को हमें अमे टे में अगले की वास क्या जात तती गंटा यह आप लगेगा और इधर लोगों सूत्र पढ़ा था कि दूरी बराबर चाल means क्या होता है समय तो यहां से समय बराबर क्या होगा समय बराबर हो जाएगा दूरी बटे चाल दूरी बटे 4 ठीक अब यह आने में लगा समय हम कैसे निकालेंगे दूरी बटे 4 तो दूरी कितनी है एक्स मानी है मैंने और चाल कितनी है 3 किलोमीटर प्रति घंटा ठीक इसके बार प्लस जाने में लगा समय इतने 4 किलो मीटर प्रति गंटे से वापस आती है दूरी तो वही रहेगी जो दूरी जाने में लगती थी वही दूरी आने में लगती थी X बटे 4 बराबर 21 बटे 60 समझगे अब इस समीकरण को सिंपिल सा हल कर लेना है यहाँ पे लासा ले लो तो यह आजाएगा 12 यह इधर 4X प्लस 3 का गुणा इधर हो जाएगा 3X और नीचे दोनों का गुणा हो गया इधर बराबर 21 बटे 60 4 में से 3 जोड़ दिये तो यह होगे 7X बटे 12 बराबर 21 बटे 60 तो यहाँ पर केवल X इधर लखेगे बाकी 12 भाग में था तो इधर जाएगा हो जाएगा गुणे में और सॉरी यह 21 है और यह 7 उपर गुणे में था यह आजाएगा नीचे भाग में और यह 60 पहले से ही था अब इसको हलका लेना है 7 तिया 21 ठीक है और 12 पंचे 60 यह कितना आगया 3 बटे 5 5 का भाग दे दो 3 में 10 अमलब लगा तो जीदो 5 चका 30 तो यह हो गया 10 अमलब 6 किमी क्यों किलो मीटर में दिया था तो आंसर मेरा किस में आया किलो मीटर में यही मेरा क्या आजाएगा आंसर आजाएगा कैसे लिख देंगे इसको अताहा नस्रीन के घर से विद्याले की दूरी बराबर 10 अमलब 6 किलो मीटर यही मेरा आंसर हो गया इसी प्रस्न को आप मेरे ब्लॉग विन्यकी पार्टसाला.blogspot.com पर भी पढ़वा देख सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद लिए जन्यवाद